चलिए देखिए, बात करेंगे हम लोग डायरेक्टरेट्स की। आईसीएआर के अंदर जितने भी डायरेक्टरेट्स आते हैं उन सभी डायरेक्टरेट्स को देख लेते हैं अपन लोग। डायरेक्टरेट्स, ठीक है, बड़ा इंपॉर्टेंट है ये, यहाँ से कई बार एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जा चुके हैं कि आईसीएआर में कौन-कौन से डायरेक्टरेट्स हैं, कब एस्टेब्लिश हुए थे और उनके हेडक्वार्टर कहाँ पर है, इनके ऊपर क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो एक एक करके सब देखते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पर ग्राउंडनट की। मूंगफली का जो डायरेक्टरेट है वो कहाँ पर है, उसको हम लोग कहते हैं directorate of groundnut research. Directorate of groundnut research, मूंगफली के ऊपर रिसर्च करने वाला जो डायरेक्टरेट है वो कहाँ है, उसका हेडक्वार्टर है जूनागढ़ में। कहाँ पर है भाई? जूनागढ़ में उसका हेडक्वार्टर है। कब एस्टेब्लिश्ड हुआ था ये? ये एस्टेब्लिश्ड हुआ था 1979 में। कोई दिक्कत नहीं है, बस दो ही चीजें याद करनी है, एक जूनागढ़ और दूसरा इसका ईयर 1979। उसके बाद दूसरा आ जाओ, वो है सोयाबीन के ऊपर। सोयाबीन के ऊपर रिसर्च करने वाला डायरेक्टरेट कहाँ है? Directorate of soybean research, soybean research यह है आपका इंदौर में। कहां पर है? इंदौर में। जो इंदौर के होंगे उन्होंने देखा भी होगा, बिल्कुल सिटी में ही है, भंवरकुआ से थोड़ा सा आप खंडवा रोड की तरफ जाओगे तो आपको वहां मिल जाएगा directorate of soybean research, Indore में है ये। और ये एस्टेब्लिश हुआ था 1987 में। 1987 में ये आपका एस्टेब्लिश हुआ था। अच्छा, जब ये एस्टेब्लिश हुआ था ना तब ये नेशनल रिसर्च सेंटर था। कुछ बच्चे पूछते हैं कि सर डायरेक्टरेट बड़ा होता है कि नेशनल रिसर्च सेंटर बड़ा होता है? देखिए, डायरेक्टरेट नेशनल रिसर्च सेंटर से ऊपर का है, यानी कि पहले नेशनल रिसर्च सेंटर होता है कोई भी, फिर उसका प्रमोशन होता है, अपग्रेड होकर के उसको डायरेक्टरेट बनाया जाता है, फिर डायरेक्टरेट से भी बड़ा होता है इंडियन इंस्टीट्यूट्स या सेंट्रल इंस्टीट्यूट्स। तो जो इंडियन इंस्टीट्यूट्स हैं, सेंट्रल इंस्टीट्यूट्स हैं, वो सबसे ऊंचे लेवल के होते हैं, उससे नीचे फिर डायरेक्टरेट होता है और उससे भी नीचे नेशनल रिसर्च सेंटर होते हैं। तो ये जो आपका सोयाबीन का था, ये जब बना था 1987 में, तो उस वक्त ये नेशनल रिसर्च सेंटर था सोयाबीन का। तो जब ये बना कैसे था, एक नेशनल रिसर्च सेंटर के तौर पर, national research centre for soybean. तो ये सोयाबीन का एक नेशनल रिसर्च सेंटर था। तो 1987 में जब ये बना तो एनआरसी था, नेशनल रिसर्च सेंटर था। अपग्रेड तो इसको 2009 में किया गया था डायरेक्टरेट में।
Upgraded in directorate. Directorate इसको कब बनाया गया? 2009 में। तो 2009 में इसको डायरेक्टरेट बनाया गया। उसके बाद फिर से इसको अपग्रेड किया गया और फिर इसको बना दिया Indian Institute of Soybean Research 2016 में। 2016 में इसको बना दिया था Indian Institute Indian Institute of Soybean Research. आज की तारीख में ये क्या है? आज की तारीख में ये Indian Institute of Soybean Research है। लेकिन क्वेश्चन इसका डायरेक्टरेट के ऊपर भी पूछ लेते हैं, क्वेश्चन इसका नेशनल रिसर्च सेंटर के ऊपर भी पूछ लेते हैं, तीनों के ऊपर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। लेकिन एक्चुअल में इसकी जो स्थापना हुई थी, जो सेटअप इसका हुआ था, वो तो 1987 का ही है। फिर तो क्या है, प्रमोशन होते गए हैं, जन्म तो इसका 1987 में ही हो गया था। लेकिन क्वेश्चन ऐसे भी पूछ सकते हैं कि भाई Indian Institute of Soybean Research में इसको कब बदला गया था, तो वो 2016 में बदला गया था। डायरेक्टरेट के रूप में कब आया था, तो वो 2009 में आया था। और वैसे इसकी स्थापना कब हुई थी, तो वो 1987 में हुई थी। आ गई बात समझ में? इतना समझ में आ गया, सिंपल है, कोई ज़्यादा बड़ी बात नहीं है इसके अंदर। अच्छा हाँ, आपका वो तो सुना ही नहीं आज का, एक मोटिवेशनल शायरी तो सुन लो भाई, जिससे आप थोड़े जग जाओ। काम ऐसा करो कि एक पहचान बन जाए, हर कदम ऐसा चलो कि निशान बन जाए। सुन लेना ध्यान से, काम ऐसा करो कि एक पहचान बन जाए, हर कदम ऐसा चलो कि निशान बन जाए। यहाँ जिंदगी तो हर कोई काट लेता है, जिंदगी जियो इस कदर कि मिसाल बन जाए। ठीक है, तो ऐसी ही जिंदगी जीनी है कि मिसाल बना दो। चलो चलते हैं भाई तीसरे पर। तीसरे नंबर का जो डायरेक्टरेट है वो अपना है रेपसीड और मस्टर्ड का, जिसको हम लोग कहेंगे पूरा नाम क्या है, Directorate of Rapeseed and Mustard Research, Rapeseed and Mustard Research. कहां पर है अब आपका ये? ये है भरतपुर में। कहां पड़ता है आपका ये? ये आप कमेंट में बताइएगा मुझे। भरतपुर में है। एस्टेब्लिश्ड ईयर क्या है इसका? 1993, 1993, 1993 में ये बना था। अच्छा, ये जब बना था ना तब भी ये नेशनल रिसर्च सेंटर था, डायरेक्टरेट इसको 2009 में बनाया गया। तो जब ये 1993 में बना था तब ये क्या था? नेशनल रिसर्च सेंटर था, National Research Centre rapeseed and mustard के लिए, for the rapeseed and mustard. ठीक है, तो 1993, 1993 में जब ये बना तब ये नेशनल रिसर्च सेंटर था रेपसीड और मस्टर्ड पर। 2009 में इसको अपग्रेड किया गया, इन 2009, 2009 में इसको अपग्रेड किया गया डायरेक्टरेट में। यानी डायरेक्टरेट कब बना ये?
डायरेक्टरेट में बदला गया इसको 2009 में, लेकिन स्थापना एक्चुअल में कब हुई थी? वो 1993 में ही हुई थी। तो अगर क्वेश्चन पूछे कि भाई इसका स्थापना कब हुई है, एस्टेब्लिश्ड ईयर क्या है, तो वो 1993 ही बताना है आपको। ठीक है भाई, अब आ जाओ चौथे नंबर पर। अब आप लिखो इसमें मशरूम वाला, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, मैं देख चुका हूं। जो लोग कश्मीर वगैरह कभी घूमने नहीं, कश्मीर नहीं, अपना इधर शिमला तरफ कभी घूमने जाओ तो शिमला से पहले आपको एक जगह मिलेगी सोलन, वहाँ पर एक हॉर्टिकल्चर कॉलेज भी है, बड़ा अच्छा जगह है, जगह बहुत ही शानदार है वो। मैं वहाँ पर रुका हूँ, पूरा एक दिन के लिए रुका था, अच्छे से सारी चीज़ें घूमी थी वहाँ पर। वहाँ पर यह है मशरूम रिसर्च का डायरेक्टरेट, ठीक। ये भी पहले नेशनल रिसर्च सेंटर था, mushroom research and training institute का, फिर इसको नेशनल रिसर्च सेंटर बनाया गया मशरूम के ऊपर। इसके बहुत सारे नाम बदले गए। आज की तारीख में ये क्या है, डायरेक्टरेट ऑफ मशरूम रिसर्च है। कहां पर है आपका ये? सोलन में, डायरेक्टरेट ऑफ मशरूम रिसर्च। कभी घूमने जाया करो ना तो ऐसी चीज़ों को घूम लिया करो, पहाड़ियाँ देखने, बर्फ़ देखने तो हम जाते ही हैं, साथ साथ में अगर ये मिल रहा है रास्ते में तो इनको भी देख लो। तो आप कभी भी जाओ तो नीचे ही मिलेगा आपको सोलन। जैसे आपको शिमला जाना हो तो पहले आपको सोलन मिलता है, तो सोलन में इसको देख करके जाना, मशरूम रिसर्च। और कुफरी जाते ही घूमने तो वहाँ पर पोटैटो रिसर्च इंस्टीट्यूट घूम करके आओ अपना, ठीक। तो ये कहाँ पर है भाई? सोलन में है। ये मशरूम रिसर्च का कहाँ पर है भाई? सोलन में है। और कब बना था ये? उन्नीस सौ तिरासी में, 1983 में। एस्टेब्लिश्ड ईयर इसका है 1983 का। जब ये बना था ना तब ये एक ट्रेनिंग रिसर्च सेंटर था, मतलब ये था national centre for mushroom research and training. इसका नाम क्या था? National centre for mushroom research and training, ये इसका नाम था, national centre for mushroom research and training. फिर 1997 में, उन्नीस सौ संतानवे में, 1997 में इसको बदल दिया national research centre for mushroom. नाम क्या कर दिया इसका? National research centre for the mushroom, national research centre for mushroom. तो मशरूम का जो नेशनल रिसर्च सेंटर वो 1997 में आ गया था। और फिर इसके बाद दिसंबर में, आई थिंक, हाँ दिसंबर की बात है, 2008 में, दिसंबर 2008 में इसको डायरेक्टरेट में अपग्रेड कर दिया था। तो दिसंबर वगैरह तो याद करने की जरूरत नहीं, आप तो सीधे 2008 याद रखो। तो 2008 में इसको डायरेक्टरेट बना दिया गया, डायरेक्टरेट ऑफ मशरूम रिसर्च, ठीक है। तो इसको भी काफ़ी सारे प्रमोशन मिले हैं। पहले कहाँ ये सेंटर था एक रिसर्च और ट्रेनिंग के लिए मशरूम के ऊपर, जब ये स्थापित हुआ था 1983 में, उसके बाद इसको नेशनल रिसर्च सेंटर बनाया 1997 में और 2008 में डायरेक्टरेट। लेकिन सेटअप कब हुआ था? ये 1983 में ही हुआ था, तो इस बात को याद रखिएगा, ठीक है। मशरूम के बाद अब आ जाओ आप प्याज और लहसुन के ऊपर, ऑनियन एंड गार्लिक के ऊपर। पांचवें नंबर का है directorate Directorate of onion and garlic research, onion and garlic research, प्याज और लहसुन वाला, ठीक। ये कहां पर है आपका? पुणे में है। कहां पर है? पूना, पुणे में है। एस्टेब्लिश्ड ईयर इसका उन्नीस सौ चौरानवे है, उन्नीस सौ चौरानवे, नाइनटीन नाइनटी फोर में आपका ये एस्टेब्लिश्ड हुआ था। पुणे में एक जगह है राजगुरु नगर। क्वेश्चन क्योंकि राजगुरु नगर से भी पूछा गया है, ऑप्शन में पुणे था ही नहीं। एक एग्जाम में पूछा जा चुका है जहां पर ये पूछा गया था कि directorate of onion and garlic research कहां पर है, तो ऑप्शन में पुणे नहीं था। पुणे की जगह क्या था? राजगुरु नगर। पूना तो एक जिला हो गया, उस जिले का एक जगह है राजगुरु नगर, तो राजगुरु नगर में स्थापित है, चाहो तो लिख लेना, पुणे राजगुरु नगर, राजगुरु नगर पुणे में। तो ये उन्नीस सौ चौरानवे में स्थापित हुआ था और ये भी पहले नेशनल रिसर्च सेंटर ही था। ये भी पहले क्या था? नेशनल रिसर्च सेंटर था, नेशनल रिसर्च सेंटर था, national research centre for onion and garlic. Onion और गार्लिक के लिए ये भी क्या था? पहले नेशनल रिसर्च सेंटर था। और उस समय इसका हेडक्वार्टर पुणे नहीं, नासिक हुआ करता था। उस समय जब ये स्थापित हुआ था तब इसका शुरुआती जो हेडक्वार्टर था वो नासिक था। क्या था? नासिक। और 1998 में इसका हेडक्वार्टर चेंज हुआ है। ये जो हेडक्वार्टर चेंज हुआ है 1998 में चेंज हुआ है। कहाँ पहुंच गया? पुणे में। तो हेडक्वार्टर पहले नासिक में था, यानी कि उन्नीस सौ चौरानवे में जब ये बना था तब इसका हेडक्वार्टर कहाँ था? नासिक में था। और उस समय ये क्या था? National research centre for onion and garlic. फिर उन्नीस सौ अंठानवे में इसको पुणे शिफ्ट कर दिया, इसका हेडक्वार्टर कहाँ कर दिया? पुणे में। और दो हज़ार आठ में इसको बनाया था फिर क्या? डायरेक्टरेट। इन two thousand eight, two thousand eight में इसको अपग्रेड किया गया डायरेक्टरेट में, अपग्रेडेड टू दी डायरेक्टरेट, ठीक है। लेकिन एक्चुअल में जो स्थापना हुई है वो तो उन्नीस सौ चौरानवे में ही हुई है, बाद में तो फिर उसका अपग्रेड है, अपग्रेडेशन हुआ है, उसके प्रमोशन हुए हैं बस खाली। अब आ जाओ वही कैश्यू रिसर्च का, पांच हो गए, छठवा है directorate of cashew research, directorate of cashew research. ये कैश्यू रिसर्च का कहां पर है? पुत्तुर। <laughs> कहां पर है? पुत्तुर। ये पुत्तुर कहां पड़ता है ये आप लोग कमेंट में बताइए मुझे, पुत्तुर कहां पड़ता है। एस्टेब्लिश्ड ईयर है इसका उन्नीस सौ छियासी। कब स्थापित हुआ था आपका ये? उन्नीस सौ छियासी में स्थापित हुआ था। और ये भी जब स्थापित हुआ था तो इसका नाम नेशनल रिसर्च सेंटर ही था, यानी ये भी पहले एनआरसी था। हम ये कह सकते हैं कि आज की तारीख में जितनी भी डायरेक्टरेट है वो पहले कभी ना कभी नेशनल रिसर्च सेंटर रहे होंगे। ये भी क्या था? पहले नेशनल रिसर्च सेंटर था कैश्यू के लिए, यानी कि ये भी पहले क्या था? National research centre, national research Centre of cashew research, मतलब कैशियो के लिए था, फॉर कैशियो लिखते जाओ, लो मैं ही लिख देता हूं ना, फॉर कैशियो। तो कैशियो के लिए पहले क्या था, कैशियो के लिए नेशनल रिसर्च सेंटर था। डायरेक्टरेट तो इसको 2009 में बनाया गया है, 2009 में इसका प्रमोशन हुआ है, upgraded to the directorate. Directorate इसको कब बनाया गया अभी, 2009 में, ठीक है। अब आ जाओ मेडिसिनल एंड एरोमेटिक प्लांट वाला, directorate of medicinal and aromatic plant research, directorate of medicinal and aromatic plant research, ठीक। कहां पर है आपका ये? आनंद में। आनंद कहां पड़ता है ये आप लोग बताइए कमेंट में, ठीक। और इसका जो एस्टेब्लिश्ड ईयर है वो है उन्नीस सौ बानवे, नाइनटीन नाइंटी टू, उन्नीस सौ बानवे में ये स्थापित हुआ था। ये भी उस समय नेशनल रिसर्च सेंटर था, national research centre of medicinal and aromatic plant, यानी जब ये स्थापित हुआ था तब भी ये क्या था, नेशनल रिसर्च सेंटर था ये, national research centre for the medicinal and aromatic plant, medicinal and aromatic plant. कोई दिक्कत? तो जब ये स्थापित हुआ था उन्नीस सौ बानवे में, तब ये भी एक नेशनल रिसर्च सेंटर ही था, national research centre for medicinal and aromatic plant. कितने हो गए? सात। अब आ जाओ आठवां, एक फ्लोरिकल्चर रिसर्च का लिखो, directorate of floriculture research, directorate of floriculture research. ये कहां पर है भाई फ्लोरिकल्चर रिसर्च का? ये पड़ता है आपका पुणे में। कहां पड़ेगा भाई आपका? पुणे में। पुणे किस राज्य में आता है ये आप लोग बताइए। 2009 में इसकी स्थापना हुई थी, एस्टेब्लिश्ड ईयर क्या है इसका भाई? 2009। अब आ जाओ भाई एक बड़ा इंपॉर्टेंट लिखो आप, वीड वाला, खरपतवार के लिए डायरेक्टरेट ऑफ वीड रिसर्च। इसके भी कई बार नाम चेंज हुए हैं, इसमें भी आपको सब याद रखना पड़ेगा। Directorate of weed research, weed research, short में ना इसको डी डब्ल्यू आर बड़े पॉपुलर नाम से जाना जाता है, डी डब्ल्यू आर। कहां पर है भैया आपका? जबलपुर में है, जबलपुर में है आपका ये, ठीक है, इंपॉर्टेंट है बीड रिसर्च का। और उस समय जब ये बना था, ये बना कब था? 1989 में। इसकी स्थापना कब हुई थी? 1989 में हुई थी। और जब ये बना था, आप समझ गए होंगे मैं क्या कहने वाला हूं, जब ये बना था तब ये नेशनल रिसर्च सेंटर था, नेशनल रिसर्च सेंटर। 1989 में ये क्या था? ये नेशनल रिसर्च सेंटर था, नेशनल Research Centre for the weed. खरपतवार के ऊपर रिसर्च करने के लिए नेशनल रिसर्च सेंटर यही था। पूरा नाम इसका था वीड साइंस, वीड साइंस, ठीक है, National Research Centre for the Weed Science. फिर 2009 में इसको अपग्रेड किया गया डायरेक्टरेट में, ठीक है, इसको डायरेक्टरेट बनाया, लेकिन इसका नाम जो ये था वो नहीं था, इसका नाम था Directorate of Weed Science Research. क्या था इसका? Directorate of Weed Science Research, sorry, of Weed Science Research, ये इसका नाम था। यानी डायरेक्टरेट तो इसको 2009 में ही बना दिया था, लेकिन नाम क्या था? Directorate of Weed Science Research. और अभी जो हम पढ़ रहे हैं वो क्या है? डायरेक्टरेट ऑफ वीड रिसर्च। यानी अभी का जो नाम है, प्रेजेंट में जो नाम है, उसमें साइंस शब्द कहीं नहीं है, देखो। और 2009 में जब इसको डायरेक्टरेट बनाया गया तब इसमें साइंस शब्द था, तो ये साइंस शब्द को हटाया गया फिर, यानी इसका नाम चेंज हुआ था तो डायरेक्टरेट ही, बस साइंस शब्द को हटा दिया, नाम चेंज कर दिया। और वो चेंज हुआ 2014 में। 2014 में इसका नाम जो है वो बदला गया, रीनेम किया गया इसको। ओ शिट, ये क्या कर दिया, आ जा भाई वापस आ गया रिसर्च। तो इसको रीनेम किया गया, रीनेम कर दिया किसमें? डी डब्ल्यू आर में, यानी कि डायरेक्टरेट ऑफ वीड रिसर्च में। साइंस शब्द जो है वो इसमें से हटा दिया गया। कब? 2014 के अंदर। क्लियर? चलो अब आ जाओ भाई 10वें नंबर पर है फुट एंड माउथ डिसीज वाला। ये प्रोजेक्ट डायरेक्टरेट है, Project Directorate on Foot and Mouth Disease 10वें नंबर पर है project directorate, Project Directorate on Foot and Mouth Disease, बड़ा इंपॉर्टेंट है ये फुट एंड माउथ डिसीज, जिसको शॉर्ट में एफ एम डी भी कहते हैं हम लोग, ठीक है। कोई क्वेश्चन कई बार ऐसे भी आ जाता है Project Directorate on F M D, तो पता होना चाहिए फुट एंड माउथ डिसीज को शॉर्ट में एफ एम डी कहा जाता है, ठीक। और ये कहां पर है भाई? मुक्तेश्वर में, मुक्तेश्वर। और मुक्तेश्वर कहां पड़ता है ये आप लोग बताइएगा कमेंट में, मुक्तेश्वर कहां पड़ता है ये, कब बना था भाई इसका स्थापित? ये है आपका 1968 में। कब बना था ये? 1968 में बना था। ये जब बना था तब उस समय ये All India Coordinated Research Project था। ये जब बना था तब उस समय क्या था? ए आई सी आर पी था। ए आई सी आर पी का मतलब All India Coordinated Research Project. और लिख देते हैं ऑल इंडिया कोऑर्डिनेटेड, लिखने में कैसी शर्म भाई, मुझे तो आदत है लिखने की, कोऑर्डिनेटेड रिसर्च प्रोजेक्ट, मैं तो दिन भर लिखता ही रहता हूँ, आदत सी पड़ गई है। ऑन एफ एम डी, आप भी लिखने की प्रैक्टिस कीजिए, जितना ज़्यादा लिखोगे उतना अच्छा आपका दिमाग डेवलप होगा। लिखने की बहुत अच्छी आदत है। अब ये हैबिट धीरे धीरे पता नहीं क्यों खत्म होती जा रही है बच्चों में, लेकिन लिखो, भले ही प्रिंटेड नोट्स हो, सब कुछ हो, लेकिन लिखो, लिखने की आदत डालो। मैं हमेशा इसी बात को कहता हूँ। तो भाई जब ये स्थापित हुआ था 1968 में, तब ये ए आई सी आर पी था, All India Coordinated Research Project था फुट एंड माउथ डिसीज पर। फिर 2001 में ये अपग्रेड हुआ है, 2001 में, 2001 में अपग्रेड हुआ है प्रोजेक्ट डायरेक्टरेट में, लेकिन ईयर जो स्थापित वाला है वो तो हमको इसी नाम से जाना पड़ेगा, 1968 का ही, ठीक है। तो ये अपग्रेड तो वैसे 2001 में हुआ है। अब आ जाओ भाई अपना 10 हो गए, 11वें नंबर का आ जाओ पाउल्ट्री रिसर्च के ऊपर, directorate of poultry research, directorate of poultry research, poultry research कहां पर है भाई आपका? यह है हैदराबाद में, हैदराबाद में, ठीक है। और इसका जो एस्टेब्लिश्ड ईयर है वो है 1970। क्या है इसका एस्टेब्लिश्ड ईयर? 1970। ये भी जब 1970 में था उस समय ये AICRP था, all India coordinated research project था। यानी कि 1970 में जब ये था तब उस कोई डायरेक्टरेट नहीं था, तब ये क्या था भाई? AICRP था, all India coordinated research project on poultry. Poultry के ऊपर ये all India coordinated research project था और इसका हेडक्वार्टर उस समय इज्जत नगर में था, इज्जत नगर, जहां पर आपका एवियन रिसर्च इंस्टीट्यूट है, वेटनरी रिसर्च इंस्टीट्यूट, पूरा एक ही कैंपस है। तो जो वेटनरी रिसर्च इंस्टीट्यूट है ना इज्जत नगर में, वहीं पर था ये AICRP poultry के ऊपर। उस समय कहाँ था ये? इज्जत नगर में था, उत्तर प्रदेश के अंदर। फिर बाद में इसको प्रोजेक्ट डायरेक्टरेट में बदला गया 1988 में, 1988 में, 1988 में इसको प्रोजेक्ट डायरेक्टरेट बनाया गया, प्रोजेक्ट डायरेक्टरेट में इसको अपग्रेड किया गया और इसका हेडक्वार्टर जो है वो शिफ्ट कर दिया हैदराबाद में। तो पहले जब ये बना था तब इसका हेडक्वार्टर कहां पर था? इज्जत नगर में ही था। तो स्थापित कब हुआ था? 1970 में, बाकी अपग्रेड इसका 1988 में हुआ है, 1988 में हुआ है, ठीक। कितने हो गए? 11। अब आ जाओ 12वें नंबर पे एक नॉलेज मैनेजमेंट वाला, directorate of knowledge management in agriculture, directorate of knowledge management, knowledge management in agriculture, ठीक है, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है, नॉलेज मैनेजमेंट इन agriculture. इसको शॉर्ट में ना DKMA कहा जाता है, DKMA, क्योंकि इससे क्वेश्चन पूछा जा चुका है। ये कहां पर अभी आपका न्यू दिल्ली में है, ये है कहां पर भाई हेडक्वार्टर इसका? न्यू दिल्ली में है, ठीक है। 1929 में ये बना था, बहुत पुराना है ये भी भाई, 1929 में स्थापित कब हुआ था ये? 1929 में, directorate of knowledge management in agriculture, ठीक है। एक और लिख लो इसमें, कोल्ड वाटर फिशरीज रिसर्च के ऊपर है, वही नैनीताल भीमताल के अंदर, ठीक है। जो भीमताल नैनीताल अगर कभी गए हो तो वहां पर आपको मिलेगा भीमताल, वहां पर है directorate of cold water fisheries, Directorate of cold water fisheries, cold water fisheries, ठीक। अच्छा, रिसर्च तो लिखो, directorate of cold water fisheries research, ये है इसका पूरा नाम। कहां पर है भैया आपका ये? वहीं भीमताल। भीमताल के ऊपर हम पहले भी चर्चा कर चुके हैं, भीमताल, ठीक। यही था बस, उसके नाम अलग अलग है, directorate of cold water fisheries Bhimtal. और ये स्थापित हुआ था आपका कब? 1987 में। 1987 में आपका ये स्थापित तो हो गया था। आ गई बात समझ में? कोई दिक्कत मेरे हिसाब से तो नहीं होनी चाहिए, सब सिंपल ही है, ठीक है। अच्छा, वो जो मैंने अभी सुनाया था ना, एक बार फिर से सुनाया उसको। काम ऐसा करो कि पहचान बन जाए, हर कदम ऐसा चलो कि निशान बन जाए। यहाँ जिंदगी तो हर कोई काट लेता है, जिंदगी जियो इस कदर कि मिसाल बन जाए। धन्यवाद।